नमस्कार आप सभी को। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे एक नई वैकेंसी जहां पर आपको लाइब्रेरी सेक्टर में जो वेरियस पोस्ट है उनके लिए वैकेंसी आ चुकी है, जहां पर आपको ग्रुप बी और ग्रुप सी की वैकेंसी देखने को मिल रही है, जहां पर पोस्ट कोड गिवन है, नेम ऑफ द पोस्ट यहां पर दिया हुआ है, जहां पर पोस्ट कोड ज़रूर ध्यान में आपको रखना है, क्यूरेटर का है, प्रोफेशनल असिस्टेंट का, सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट और फिर है आपकी लाइब्रेरी असिस्टेंट। काफ़ी लोगों को कन्फ्यूजन रहता है कि professional assistant, semi professional assistant जो है इनकी वैकेंसी क्या लाइब्रेरी साइंस से रिलेटेड है क्या, तो बिल्कुल। और यहाँ पर आप जो है नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर देख सकते हैं। ये वैकेंसी कहाँ से आई है और इसकी ऑफिशियल वेबसाइट कौन सी है, इस पर हम बात कर लेते हैं। काशी विश्वविद्यालय जो हिंदू विश्वविद्यालय है उनकी तरफ से एडवर्टीज़मेंट ये पब्लिश किया गया है। ऑफिशियल वेबसाइट आप देख सकते हैं, B H U dot academic dot in पर सर्च कर लीजिएगा। लास्ट डेट आपकी चार मार्च तक है। साथ में आपको जो है एप्लीकेशन है वो जो फॉर्म फिल कर देंगे उसको आपको यहाँ पर जो है सबमिट भी करवाना है, उसके लिए नौ मार्च तक जो है लास्ट डेट है। एप्लीकेशन फ़ी यहाँ पर मेंशन की हुई है, नॉन रिफंडेबल एप्लीकेशन फ़ी जो है five hundred rupees unreserved category के लिए, E W S O B C के लिए, ग्रुप बी और सी के लिए। इसके अलावा no application fees shall be charge from the candidate S C S T, P W D categories and women candidates, इनके लिए कोई फ़ी नहीं है। तो यहाँ पर आपकी जो चार तरह की यहाँ पर पोस्ट के लिए वैकेंसी है उनके लिए क्वालिफिकेशंस हम देख लेते हैं। क्यूरेटर के लिए जो है आपकी master degree in history, history में है तो भी ए आई एच सी या history of arts with at least fifty five percent marks, साथ ही साथ minimum two years experience in preventive and curative conservation, conservation of manuscript and rare documents in university, या फिर अगर आपके पास कोई रिसर्च स्टैब्लिशमेंट में है तो, या फिर म्यूज़ियम में है, या फिर लाइब्रेरी में है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आपकी डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन डी क्यू जो मेंशन किया हुआ है, नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स है। एज लिमिट यहाँ पर मेंशन की हुई है। इसके अलावा आपकी जो दूसरी पोस्ट है प्रोफेशनल असिस्टेंट की, उसके लिए भी आपकी मास्टर डिग्री है। उसमें काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको यहाँ पर देखे तो लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में, या फिर institution with at least fifty five percent of marks, या फिर आपके पास होने चाहिए equivalent grade, two years experience in the relevant field, in a university और रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट, सेंट्रल स्टेट कोई भी चलेगा इनमें से जो ऑप्शंस है। या फिर आपके पास में मास्टर डिग्री नहीं है तो बैचलर डिग्री, बैचलर डिग्री भी आपकी लाइब्रेरी में है, लाइब्रेरी इंफॉर्मेशन साइंस में है, 55% आपके होने चाहिए, या फिर आपके पास जो यहाँ पर तीन साल का एक्सपीरियंस है। नॉलेज ऑफ कंप्यूटर्स इसमें भी ज़रूरी है। नेक्स्ट यहाँ पर है सेमी प्रोफेशनल असिस्टेंट के लिए मास्टर डिग्री साथ में बैचलर डिग्री, दोनों में से जो भी आप फुलफिल कर रहे हैं। फिर है आपकी लाइब्रेरी असिस्टेंट, इसमें है आपकी एसेंशियल क्वालिफिकेशंस क्या क्या दी हुई है, bachelor's degree in library information science और इक्विवेलेंट अगर आपके पास है, बी लिब है, बी एल आई एस है, 55% है तो टाइपिंग स्पीड भी यहाँ पर रिक्वायर्ड है, thirty words per minute in English, knowledge of computer application, age limit भी यहाँ पर मेंशन की हुई है, साथ में जनरल इंस्ट्रक्शंस भी मेंशनड है जो कि आप इस नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। और इस तरह की जो वैकेंसी की जानकारी है वो आपको हमारे Telegram चैनल पर मिल जाती है। लाइब्रेरियन कैंडिडेट जो हैं या फिर लाइब्रेरियन जॉब्स अगर आप सर्च कर रहे हैं तो हमारे Telegram चैनल से ज़रूर जुड़िएगा। 15,000 से भी ज़्यादा कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ इस यूट्यूब चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिएगा। और बाकी जो है इन्फॉर्मेशन आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर जा कर के चेक कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म आपको फिल करने के बाद में डाउनलोड करके यहाँ पर भेजना ज़रूर है, ये ज़रूर ध्यान रख लीजिएगा। ये आपको ट्वेंटी सेवन पॉइंट पर जो मेंशन किया हुआ है वो चीज़ ज़रूर देख लीजिएगा एक बार आप। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। इलेवेंथ नंबर का जो पॉइंट है यहाँ पर मेंशन किया हुआ है for group B and C positions the university shall conduct the written test. तो यहाँ पर रिटन टेस्ट आपका होगा। Further skill test shall also be conducted for the candidate shortlisted from the written test. Written test होगा, उसके बाद में शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। नेक्स्ट आपका जो स्टेप रहेगा शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट्स का जो है आगे जाके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के साथ वेरिफिकेशन होगा और बाद में जो है eligibility will not entitle any candidate for being called for the written और स्किल टेस्ट। नेक्स्ट यहाँ पर है कि जो मेंशन किया हुआ है कि आपके जो भी टेस्टिमोनियल्स है, जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो आपके ओरिजिनल होने चाहिए। साथ में आपको कुछ भी ऐसे फेक नहीं शो करना है, सारी चीज़ें आपके पास है वैलिड तरीके से आपने ये जो सर्टिफिकेट्स लिए हैं, कोर्स किया है, वो चीज़ उसके लिए आप ज़रूर ऑनेस्ट रहिएगा, तो आपके लिए कोई यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। ये पॉइंट ज़रूर ध्यान रखने का है, जो कि कभी भी आपके ट्रेनिंग के सॉरी जो आपकी जॉब वाले टाइम में भी चेक हो जाएंगे, उससे पहले भी, तो इन चीज़ों का ज़रूर ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ इस जो नोटिफिकेशन को अच्छे से एक बार रीड आउट कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो इस टाइम ऑनगोइंग वैकेंसीज़ है उनको भी आप चेक कर सकते हैं, कौन कौन सी वैकेंसी चल रही हैं। Telegram पर आपको अपडेट्स मिल जाती है। तो आज के स्टूडियो में इतना ही। Thank you for watching.